नमस्कार, आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। इस समय की बड़ी खबर लेकर आए हैं बिग Breaking news. इस वीडियो में जानेंगे बड़ी खबरों में राजस्थान में बड़े खेल की तैयारी हो चुकी है शुरू। वसुंधरा राजे समर्थक विधायक बेकाबू, महारानी को मामा ना समझे, नेतृत्व को यहाँ पे स्पष्ट कर दिया है विधायकों ने। सीएम पद को लेकर हलचल तेज। संसद में बैकफुट पर आई है केंद्र सरकार, विरोध के बीच बिल लेना पड़ा है वापस। राहुल सोनिया भड़क उठे। वहीं दोस्तों आरबीआई की सरकार को बड़ी चेतावनी, रिपोर्ट जारी करके चेताया है। और दूसरी तरफ वसुंधरा राजे से मिलने पहुंचे हैं गृह मंत्री राजनाथ। वसुंधरा के घर की सुरक्षा बढ़ाई गई है। इसी प्रकार की हर बड़ी खबर को जानेंगे। वहीं दोस्तों अगर आप भी मानते हैं कि चुनाव सिर्फ और सिर्फ बैलेट पेपर के माध्यम से होने चाहिए तो लाइक कीजिएगा वीडियो को, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा जय हिंद जय भारत। राजस्थान में क्या होने वाला है बड़ा उलटफेर, वसुंधरा राजे कर सकती हैं बगावत। जी हां दोस्तों, कांग्रेस नेताओं से साध सकती हैं संपर्क। इस समय की बिग Breaking news आ रही है। विधायक दल की बैठक से वसुंधरा राजे से मिले हैं राजनाथ सिंह। आज होना है सीएम पर फैसला। दोस्तों राजनाथ सिंह राजस्थान पहुंचे हैं। यहां पर वसुंधरा राजे को समझाने के लिए उनसे मुलाकात की है। बीजेपी ने उन्हें यहां पे ऑफर दिया है कि वह स्पीकर बन जाए, लेकिन वसुंधरा राजे हैं वह मानने को तैयार नहीं है। स्पष्ट कह दिया है बनेंगी तो मुख्यमंत्री ही। उन्होंने अनोखी मांग उठाई है कि एक साल के लिए ही मुख्यमंत्री मुझे बना दिया जाए, लेकिन मुख्यमंत्री ही बनना है। दूसरी तरफ विधायक जो वसुंधरा राजे के समर्थन में खुले तौर पे अब सामने निकल के आए हैं, उन्होंने स्पष्ट बोल दिया है महारानी को मामा मत समझ लेना, खेला होवे। गौरतलब है मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान को साइडलाइन किया गया है और मोहन यादव को मुख्यमंत्री मनोनीत किया गया है दोस्तों। तो दूसरी तरफ राजस्थान में इनके समर्थित विधायक भड़क उठे हैं और बड़ा खेल होने की चेतावनी दी है। जिस प्रकार छत्तीसगढ़ एमपी में बीजेपी ने नए चेहरों को एकदम से सामने लाया है और अब राजस्थान सीएम दावेदारी के बीच अनीता भदेल का नाम भी जुड़ गया है। बीजेपी के नए प्रयोग में अनीता भदेल की लॉटरी लग सकती है। राजस्थान में महिला मुख्यमंत्री बनाकर आधी आबादी को खुश करने का प्रयास कर सकती है बीजेपी। अनीता अपने आवास पर लगभग हर दिन जनता दरबार लगा रही हैं। ये पटकथा पहले ही लिखी जा चुकी होती है, लेकिन जानकारी बाद में दी जाती है। पहले से ही तय होता है मुख्यमंत्री कौन बनेगा, लेकिन जनता की नज़रों में खेल तो करना है, उन्हें कुछ तो मनोरंजन के लिए दिखाना ही पड़ेगा। इसके लिए दोस्तों ये तमाम यहाँ पे खबरें निकल के आई हैं। वहीं अब भी सीएम दावेदारों में वसुंधरा राजे का नाम सबसे मजबूत माना जा रहा है।
बिग Breaking news ईवीएम को लेकर। ईवीएम बैलेट पेपर का मामला लगातार गर्मा रहा है। इस पर दोस्तों तमाम विपक्षी नेता हमलावर हैं। चुनाव आयोग से मांग की जा रही बैलेट पेपर लाया जाए। अब इसी क्रम में नाम जुड़ा है पूर्व सीएम उद्धव ठाकरे का। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री रहे उद्धव ठाकरे ने ईवीएम बैलेट पेपर मामले पे घेरा है मोदी सरकार को। बोले हैं, केंद्र सरकार में अगर हिम्मत है तो अगले चुनाव बैलेट पेपर से करवाएँ, पता चल जाएगा देश में किसकी लहर है। यहाँ पे बीजेपी हमेशा ही दिखाने की कोशिश करती है कि जीत हुई है मोदी लहर में, लेकिन दोस्तों आप जानते हैं असली खेल तो ईवीएम में किया जाता है। उद्धव ठाकरे बोले हैं, मोदी लहर है तो ठीक है, बैलेट पेपर से सिर्फ एक चुनाव करके दिखाएं और अगर बीजेपी जीत जाती है तो हम भी मान लेंगे मोदी लहर है। यहाँ पर उन्होंने दावा किया कि हम बीजेपी के कई वर्षों तक सहयोगी रहे हैं, हमें पता है यह लोग चुनाव जीतने के लिए किस हद तक जा सकते हैं। उद्धव ठाकरे ने यह बड़ा खुलासा किया है दोस्तों। जिस प्रकार से बीजेपी ने अभी तक दोस्तों तीन राज्यों के लिए मुख्यमंत्री के चेहरों का नाम का ऐलान किया है, वहां पर राजस्थान अब भी शेष है। ये मध्य प्रदेश का चुनाव जीतना, फिर मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री किसी ऐसे व्यक्ति को बनाना जिसे कोई गेस नहीं कर सकता, ये सब सस्पेंस बनाए जाते हैं, जबकि पटकथा और रिजल्ट सब पहले तय और मालूम होता है। यहाँ पे दोस्तों आरोप लगाया गया है कि भाजपा बड़े पैमाने पर धांधली करती है, उसे सिर्फ चुनावी ढकोसला से ढकने का प्रयास करते हैं। यह सब कुछ पहले से तय होता है जिससे कि जनता का ध्यान भटकाया जा सके। ये सरकार जनता के वोट से नहीं, मोदी शाह की बेईमानी से बनी है। सोशल मीडिया यूजर्स ऐसा कह रहे हैं, अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। दोस्तों अगर आप भी बैलेट पेपर के समर्थन में हैं तो एक लाइक जरूर कीजिएगा वीडियो को। एक और खबर में जानते हैं, congress एमपी धीरज साहू के आवास से साढ़े तीन सौ करोड़ से ज्यादा का कैश मिला है, जिस पर जांच जारी है और गोदी मीडिया इसे बढ़ा चढ़ा के मुद्दा बना रहा है। और बीजेपी भी कहां पीछे रहने वाली, congress को घेरने के प्रयास में है और वहीं congress पार्टी ने पलटवार किया है। यहां पे पूछा है, जब बीजेपी नेता के आवास से करोड़ों बरामद होते हैं, कृषि मंत्री तोमर का बेटा जब 500 करोड़ की डील कर रहा था तब ईडी कहां थी? जी हां दोस्तों, इस प्रकार के यहाँ पे खूब खबरें फैलाई जा रही हैं, जबकि बीजेपी नेताओं की असलियत छुपा ली जाती है। जिन अजीत पवार को मोदी जी कहते थे कि सत्तर हजार करोड़ रुपए का घोटाला किया है, अब उनको उप मुख्यमंत्री क्यों बना दिया गया है? सोशल मीडिया यूजर्स इस पर भी सवाल पूछ रहे हैं और प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। बीजेपी नेताओं पर रेड नहीं होती है, जबकि congress सांसदों पर रेड हो रही है, उनसे संबंधित लोगों पर रेड की जा रही है, जो अभी जांच चल रही है। लेकिन गोदी मीडिया इसे बढ़ा चढ़ा के बीजेपी के पक्ष में माहौल बनाने का एक तरीके से कहें तो प्रयास करता दिख रहा है। दोस्तों पठानकोट में सांसद सनी देओल की गुमशुदगी के पोस्टर देखने को मिले हैं। जी हां दोस्तों, पठानकोट के सांसद सनी देओल हैं जो कि कभी कभार ही अपने संसदीय क्षेत्र में नजर आते हैं, जिससे कि वहां के लोगों में उनके प्रति काफ़ी नाराजगी बढ़ गई है। अब बीजेपी नेता को ढूंढने वाले को पचास हजार इनाम, इस प्रकार के पोस्टर लगाए गए हैं। लोगों में नाराजगी है कि सनी देओल पिछले साढ़े चार साल में अपने संसदीय क्षेत्र आए ही नहीं। लोगों का आरोप है कि उन्होंने यहाँ कोई काम ही नहीं कराया है। पोस्टर में लिखा है, गुमशुदा की तलाश, सनी देओल नाम सांसद। दोस्तों, गायब एक्टर सनी देओल के यहाँ पे पोस्टर देखने को मिले हैं। तो दूसरी तरफ आरबीआई ने सरकार को चेताया है, राज्य ना करें पुरानी पेंशन स्कीम के बाद बर्दाश्त के बाहर हो जाएगा खर्च। आरबीआई की रिपोर्ट सामने आई है दोस्तों, पुरानी पेंशन को लेकर आरबीआई की रिपोर्ट में राज्यों को चेताया गया है कि उन्हें अपने खर्चे बढ़ाने के बजाय राजस्व बढ़ाने पर ध्यान देना चाहिए। आप सभी को बताते चलें, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने राज्यों को चेतावनी दी कि वह पुरानी पेंशन स्कीम को बहाल करने के बारे में सोचे भी ना, इससे उनका खर्च कई गुना बढ़ जाएगा जो बर्दाश्त के बाहर हो जाएगा। आरबीआई ने अपनी रिपोर्ट में न्यू पेंशन स्कीम की जगह ओल्ड पेंशन स्कीम के वादों पर चिंता जताई है। राज्य सरकारों को नसीहत दी कि जनता को लुभाने वाले वादों के कारण उनकी वित्तीय सेहत पर बुरा असर पड़ सकता है। गौरतलब है, यहाँ पे लगातार पुरानी पेंशन की मांग की जा रही है दोस्तों, जिसे केंद्र सरकार पहले ही ठुकरा चुकी है, जबकि कांग्रेस ने ऐसे वादे किए हैं। जिन राज्यों में कांग्रेस सरकार है वहाँ पे वादे किए गए हैं और जहाँ पर कांग्रेस हारी है वहाँ पे इस प्रकार के वादों को दोस्तों रद्द कर सकती है बीजेपी। आरबीआई ने सरकारों को चेताया है। केंद्र सरकार ने दोस्तों लोकसभा से तीन आपराधिक कानून विधेयकों को वापस लेने का फैसला किया है। जबरदस्त हंगामा सदन में देखने को मिला। इन कानूनों में संसदीय पैनल द्वारा सुझाए गए कुछ बदलावों को दर्शाया गया है। संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने कहा कि गृह मंत्री ने तीन विधेयक स्थायी समिति को वापस भेजे थे, जिनमें समिति ने कई संशोधन सुझाए हैं, इसलिए आज संशोधन के साथ नए विधेयक पेश किए जा रहे हैं। देख सकते हैं जबरदस्त हंगामा हो सकता है दोस्तों। राहुल सोनिया पहले से ही तैयार हैं, सभी सांसदों को बुलाया गया है सदन में। ये बड़ी खबरें थी, मुख्य समाचार आप तक पहुंचाए। वीडियो पसंद आया हो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। बड़ी खबरें आप तक पहले पहुंचे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय।